अगर बात करें दोस्तों फैट टायर की, तो यहाँ पर हमें Svartpilen के अंदर ज़्यादा मोटा टायर मिलता है जो कि पीछे से काफ़ी एग्रेसिव लुक देता है बाइक को। हेलो व्यूअर्स, मैं अंकित शर्मा आज अपने channel Anku tips and tricks पे लेके आया हूँ दोस्तों comparison Yamaha R one five V three और Svartpilen to fifty का। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों, हमने एक रिसेंटली बाइक बाई की है जो कि Svartpilen to fifty है। तो यहाँ पर दोस्तों इस बाइक को बाई करने का हमारा मेन पर्पज़ यही था कि जब हम लॉन्ग राइड करते थे उसके अंदर हमारी जो Yamaha R one five V three थी दोस्तों वो इतनी कंफर्टेबल नहीं थी। तो इसी को देखते हुए हमने यहाँ पर Svartpilen to fifty को बाई किया है। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं इन दोनों का ही डिटेल कंपैरिजन बताऊंगा। उस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आपके मन में डाउट नहीं रह जाएगा कि आपको नेक्ड बाइक बाई करनी चाहिए या फिर फेयरिंग वाली बाइक बाई करनी चाहिए। तो चलिए यहाँ पर इनका कंपेरिजन करते हैं, आइए। तो दोस्तों अब से आपको वीडियो के अंदर यहाँ पर ये Svartpilen to fifty भी देखने को मिलेगी। तो चलिए वन बाई वन बात कर लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं Yamaha R one five V three की लुकिंग, तो यहाँ पर दोस्तों ये कुछ इस तरीके की ये बाइक है। यहाँ पर मैंने इसको दो साल पहले लिया था दोस्तों दो हज़ार अठारह के अंदर। तो ये यहाँ पर दोस्तों बी एस सिक्स नहीं है, बी एस फोर है। यहाँ पर बात करें इसके इंजन की, तो दोस्तों यहाँ पर हमें टू फिफ्टी सी सी मिलता है। उसके बाद हम बात करें Yamaha R one five V three की, तो यहाँ पर दोस्तों जो इसका इंजन है हमें यहाँ पर one fifty five C C मिलता है बी एस सिक्स के अंदर। बात करें दोस्तों इन दोनों बाइक के अंदर खास डिफ्रेंशिएशन क्या है, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों जो Yamaha R one five V three है वो एक फेयरिंग बाइक है और यहाँ पर जो हमारी Svartpilen है दोस्तों एक नेक्ड बाइक है। तो दोस्तों जब आप एक सिटी राइड करेंगे तो उसके अंदर यहाँ पर आपको सबसे अच्छी लगने वाली है Svartpilen, क्योंकि आप कहीं से भी कॉर्निंग करते हुए इजीली पास कर सकते हैं। यहाँ पर आपको we three के अंदर थोड़ा सोचना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद हम बात करें यहाँ पर इनके एवरेज की, तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारी Yamaha R one five V three है उसका एवरेज है फोर्टी टू फोर्टी फाइव के बिटवीन। दोस्तों लोग फिफ्टी तक भी बताते हैं, डिपेंड ऑन कि आप कैसे राइड करते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो Svartpilen है दोस्तों उसका जो एवरेज है यहाँ पर हमें एवरेज मिलने वाला है थर्टी फाइव टू फोर्टी। यहाँ पर बात करें दोस्तों इसके इंजन की, तो यहाँ पर एक four stroke single cylinder engine है दोनों ही बाइक्स के अंदर। यहाँ पर जो ग्राउंड क्लियरेंस है दोस्तों वो एक खास चीज़ है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ग्राउंड क्लियरेंस जो Svartpilen है उसके अंदर हमें सिर्फ दोस्तों one forty five to one forty eight mm ही मिलता है, जो कि काफ़ी कम है दोस्तों। यहाँ पर मुझे इस बाइक के अंदर एक यही कमी लगती है दोस्तों कि जब आप यहाँ पर ऑफ रोडिंग करते हैं तो नीचे से हिट होने के चांसेस होते हैं, बट नीचे की तरफ दोस्तों स्किड प्लेट लगा रखी है जो कि डैमेज नहीं होने देगी। बट दोस्तों अगर आप पिलियन के साथ इसको राइड कर रहे हैं और ऑफ रोडिंग कर रहे हैं तो हिट होने के चांसेज होंगे। तो यहाँ पर Yamaha R one five V three का दोस्तों जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो one seventy five M M है। इसको पर्सनली मैं दो साल से यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों। इस चीज़ के अंदर मुझे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आई है इसके ग्राउंड क्लियरेंस को लेके। इसको मैं कहीं भी लेके निकल जाता हूँ, आराम से ऑफ रोडिंग कर सकता हूँ। उसके बाद अब बात कर लेते हैं इनके टायर्स की। तो बात करें यहाँ पर टायर साइज़ की, तो दोस्तों जो we three का जो रियर टायर है वो हमें वन फोर्टी सेवेंटी मिलता है और जो फ्रंट टायर है दोस्तों वो हंड्रेड एट्टी मिलता है। उसके बाद हम बात करें यहाँ पर Svartpilen की, तो इसका जो रियर टायर है दोस्तों वो वन फिफ्टी बाई सिक्सटी मिलता है और जो फ्रंट टायर है दोस्तों यहाँ पर वन टेन सेवेंटी मिलता है। यानी कि बात करें फैटी टायर की, तो हमें यहाँ पर Svartpilen मिलने वाला है। जिसका पीछे वाला टायर है दोस्तों वो यहाँ पर we three से भी ज़्यादा फैटी है, जो मोर हंकी लुक देता है। उसके बाद बात करें यहाँ पर साइड स्टैंड की, तो यहाँ पर जैसे ही दोस्तों आप दोनों बाइक्स के अंदर साइड स्टैंड लगाएंगे दोनों के ही इंजन किल हो जाएंगे। जो बी एस सिक्स के अंदर दोस्तों ये चीज़ मिलती है Yamaha R one five V three के अंदर, बी एस फोर के अंदर ये चीज़ नहीं थी।
तो यहाँ पर बात करें इनकी लाइटिंग की, तो दोस्तों यहाँ पर जो we three की जो लाइट है वो एल ई डी है। यहाँ पर हमने प्रोजेक्ट जो लाइट है दोस्तों कस्टम लगा रखी है। Yamaha R one five V three की दोस्तों लाइटिंग इतनी अच्छी नहीं है, बट यहाँ पर अगर हम बात करें Svartpilen की तो दोस्तों इसकी जो लाइट है वो काफ़ी बेहतरीन होने वाली है। यहाँ पर जब मैंने इसको राइड किया दोस्तों, मैं आपको एक वीडियो भी दिखाऊंगा जिसके अंदर आप देख पाएंगे कि इसकी जो लाइटिंग है वो कैसी है।
सो गाइस, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये हमारी बाइक का नाइट लुक है। तो यहाँ पर हमने इसकी बाइक की लाइट ऑन कर रखी है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर इसकी लाइटिंग को भी आपको दिखाऊंगा डार्कनेस में, ताकि आपको पता चल सके जो इसका लाइट का एक्सपोजर वो कितना है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों, इसका जो लाइट एक्सपोजर वो काफ़ी बेहतरीन है। साथ ही दोस्तों मैं यहाँ पर एक वीडियो भी अपलोड करूँगा डिलीवरी टेकिंग का। तो चलिए आइए।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
तो यहाँ पर लाइट टोटली सेटिस्फैक्ट्री है दोस्तों। We three के अंदर आपको ये चीज़ कमी लगने वाली है जब आप नाइट के अंदर राइड करेंगे। उसके बाद बात करें दोस्तों यहाँ पर इनके टैंक कैपेसिटी की, तो यहाँ पर Yamaha R one five V three का जो टैंक है दोस्तों वो हमें इलेवन लीटर का मिलता है। उसके बाद हम बात करें यहाँ पर Svartpilen की, जो Svartpilen का दोस्तों यहाँ पर जो टैंक हमें नाइन पॉइंट फाइव मिलता है। उसके बाद बात करें दोस्तों यहाँ पर टैंक साइज की, तो यहाँ पर जो we three का जो टैंक है दोस्तों हमें यहाँ पर इलेवन लीटर का मिलने वाला है। यहाँ पर बात करें दोस्तों Svartpilen की, तो जो इसका जो टैंक है दोस्तों हमें नाइन पॉइंट फाइव लीटर का मिलता है। तो जब आप लॉन्ग राइड करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये दिक्कत दे सकता है थोड़ी, क्योंकि आपको यहाँ पर टैंक को बार बार रिफिलिंग कराना पड़ेगा। उसके बाद बात करें दोस्तों शॉकर्स की, तो यहाँ पर जो पीछे वाले जो शॉकर्स हैं दोस्तों मोनो शॉकर हैं दोनों ही बाइक के अंदर, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं Svartpilen का। अब मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों यहाँ पर we three का। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये इसका मोनो शॉकर है। यहाँ पर बात करें दोस्तों ए बी एस चैनल की, तो दोनों ही बाइक के अंदर हमें ए बी एस मिलते हैं। हमारी बी एस फोर है, that's why उसमें ए बी एस नहीं है। तो यहाँ पर अगर V three B S six आप बाई करेंगे तो उसके अंदर आगे और पीछे दोनों की तरफ आपको ए बी एस मिलने वाला है। यहाँ पर दोनों के अंदर ही हमें डुअल डिस्क मिलता है। तो बात करें दोस्तों इनकी सीट की, तो यहाँ पर जो Yamaha R one five V three है दोस्तों हमें टू सिटिंग्स के साथ मिलती है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये राइडर के लिए सीट है और ये पिलियन के लिए सीट है। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ी अनकंफर्टेबल रहती है यहाँ पर ये पिलियन के लिए, बट यहाँ पर दोस्तों जो Svartpilen है हमारी वो काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से कंफर्ट मिलने वाला है। जब आप लॉन्ग राइड करेंगे दोस्तों आपको बिल्कुल भी डिस्कम्फर्ट नहीं मिलेगा। यहाँ पर जो इसके हैंडल्स है दोस्तों रेज हो रखे हैं, तो आपको झुक के नहीं चलाना पड़ेगा। यहाँ पर जो दोस्तों इसकी सिटिंग है पीछे वाले के लिए, पिलियन के लिए, वो भी काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पर पीछे की तरफ हमें हैंडल बार मिलता है इसको ग्रैब करने के लिए, बट दोस्तों यहाँ पर हमें we three के अंदर कोई ग्रैब बार नहीं मिलता है पीछे वाले पिलियन को होल्ड करने के लिए। तो हमने यहाँ पर एक कस्टम ग्रैब बार लगा रखा है, जिसके लिए भी हमने एक वीडियो बना रखा है कि हमने वो कैसे ग्रैब बार इंस्टॉल किया। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के अंदर जा सकते हैं, आपको वीडियो मिल जाएगा।
उसके बाद बात करें दोस्तों इनके साइलेंसर की, तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसके साइलेंसर पर बैजिंग हो रखी है हस्कवर्ना की। उसके बाद बात करें दोस्तों यहाँ पर we three की, तो हमने यहाँ पर इसके साइलेंसर के ऊपर साइलेंसर माउंटर लगा रखा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। उसके बाद इसका लुक काफ़ी अच्छा खासा इन्हेंस हो जाता है। तो यहाँ पर जो दोनों ही बाइक्स है दोस्तों, यहाँ पर एफ I engine पे बेस है, दोनों ही फ्यूल इंजेक्टेबल है। यहाँ पर हमें दोनों ही बाइक के अंदर किक्स नहीं मिलती है दोस्तों। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अगर फ्यूल इंजेक्टेड हमारी बाइक्स है तो उसके अंदर दोस्तों यहाँ पर जो गाड़ी स्टार्ट होती है वो एक एक्सेलरेशन के साथ स्टार्ट होती है, तो आपको बिल्कुल भी नीड नहीं होने वाली किक की। मैं यहाँ पर दो साल से we three को यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, बट आज तक ऐसा नहीं हुआ कि मुझे ज़रूरत पड़ी हो किसी मैकेनिक के पास इसको ले जाके स्टार्ट करवाने की। यहाँ पर सिंगल स्ट्रोक के अंदर ये स्टार्ट होती है। बाकी दोस्तों Svartpilen अब हमारे पास आई चुकी है, तो इसका हम आपको बताते रहेंगे क्या इसके प्रॉन्स हैं, क्या इसके कॉन्स हैं। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों ही bike four stroke single cylinder के अंदर है। गियर की बात करें तो दोस्तों दोनों ही बाइक के अंदर हमें यहाँ पर सिक्स गियर मिलने वाले हैं। दोनों के ही जो गियर्स है दोस्तों हमें सामने डिस्प्ले के अंदर विजुअलाइज होते रहते हैं कि आप कौन सी गियर के अंदर अपनी बाइक को ड्राइव कर रहे हैं। बात करें दोस्तों इन दोनों के ही वेट की, तो यहाँ पर जो Yamaha R one five V three है दोस्तों हमें ये मिलने वाली है वन फोर्टी टू के जी के साथ। यहाँ पर बात करें दोस्तों Svartpilen की, तो हमें यहाँ पर इसका ड्राइव वेट मिलता है वन फोर्टी एट के जी। अगर आप इसके अंदर फ्यूल भरवा देते हैं दोस्तों तो उसके बाद यहाँ पर ये वन सिक्सटी फाइव के अप्रोक्स हो जाती है। बट दोस्तों इसका जो ड्राइव वेट है वो यहाँ पर इसका ड्राइव वेट one fifty eight K G होने वाला है। तो बात करें इसके अनदर फीचर्स की, तो हमें यहाँ पर दोनों ही बाइक के अंदर सेंटर स्टैंड नहीं मिलने वाले हैं दोस्तों। तो ये चीज़ दोस्तों आपको थोड़ा डिसअपॉइंटेड कर सकती है। बट दोस्तों यहाँ पर जो स्पोर्ट्स बाइक होती है उसके अंदर हमें सेंटर स्टैंड नहीं मिलते हैं। आपको अगर बाइक के अंदर ऑयलिंग करनी है, चैन ल्यूब करनी है, तो उसके लिए आपको अलग से ही सेंटर स्टैंड लगाना पड़ता है, जो कि आप हमेशा लगा के नहीं रख सकते। यहाँ पर हमें दोनों ही बाइक के अंदर स्लीपर क्लच मिलते हैं। तो स्लीपर क्लच हमें हेल्प करता है दोस्तों गियर शिफ्टिंग के अंदर, बहुत आसानी से फटाफट हमारे गियर शिफ्ट हो जाते हैं। यहाँ पर दोनों ही जो स्पोर्ट्स बाइक है दोस्तों अपने अपने सेगमेंट के अंदर काफ़ी बेहतरीन है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि आपको कौन सी बाइक बाई करनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपका पर्सनल ओपिनियन रहेगा कि आपको कौन सी बाइक बाई करनी है। तो यहाँ पर दोस्तों जो Yamaha R one five V three है वो एक जापान ब्रांड है, और यहाँ पर जो हमारी दोस्तों Svartpilen है ये एक स्वीडन ब्रांड है। तो यहाँ पर आपके मन में एक सवाल हो सकता है कि यहाँ पर Svartpilen का मतलब क्या है। तो यहाँ पर Svartpilen का स्वीडन के अंदर मतलब होता है ब्लैक एरो, यानी कि दोस्तों काला तीर। यहाँ पर बात करें इसकी हाइट की, तो दोस्तों अगर आपकी हाइट फाइव पॉइंट फाइव फीट से कम है तो आप इन दोनों बाइक को बिल्कुल बाई मत करिएगा दोस्तों, आपके लिए कंफर्टेबल नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर Yamaha R one five V three और Svartpilen दोस्तों कंफर्टेबल होने वाली है, जिसकी हाइट फाइव पॉइंट सेवन से ऊपर है। मैं यहाँ पर इसको ईजिली ड्राइव कर पाता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है दोनों ही बाइक के अंदर। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पर बैठ के दिखा देता हूँ, आपको पता चल सके जो मेरे फुट है दोस्तों कितने टच करते हैं फ्लोर को। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैं यहाँ पर बाइक पे बैठ चुका हूँ, और यहाँ पर जो दोस्तों मेरे लेग्स हैं ये कम्प्लीटली यहाँ पर फ्लोर को टच कर रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। जो दोनों ही पैर है दोस्तों मेरे यहाँ पर कम्प्लीटली फर्श को हिट कर रहे हैं। तो चलिए अब मैं यहाँ पर आपको Svartpilen के ऊपर बैठ के दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों Svartpilen पे भी मैं काफ़ी कंफर्टेबल हूँ। थोड़ा सा दोस्तों मेरे लेग्स पीछे की तरफ से ऊपर हैं, बट यहाँ पर मैंने इसको राइड किया है, यहाँ पर मुझे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है इसको राइड करने के अंदर। जिसका राइडिंग लुक है दोस्तों वो यहाँ पर स्ट्रेट आने वाला है, यानी कि दोस्तों जो आपकी बैक है उसके ऊपर आपको बिल्कुल भी प्रेशर फील नहीं होगा, ना दोस्तों आपको अपनी रिस्ट पे प्रेशर फील होगा। बट इस मामले में अगर आप we three पे जाते हैं दोस्तों तो आपको थोड़ा झुक के चलाना पड़ता है। यहाँ पर जो इसका लुक है दोस्तों थोड़ा एग्रेसिव लुक है, that's why इसका हैंडल बार नीचे की तरफ है। तो आप दोस्तों आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग बाइक ले सकते हैं कि आपको किस पर्पज़ से बाइक चाहिए। अगर आप कंफर्ट की तरफ जाते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर Svartpilen के अंदर जाइए। यहाँ पर बात करें दोस्तों दोनों ही बाइक के प्रॉन्स एंड कॉन्स की, तो यहाँ पर दोस्तों जो Svartpilen है वो नेगेटिव पॉइंट इसका ये है दोस्तों कि इसका एक ग्राउंड क्लियरेंस कम है। दूसरी बात दोस्तों इसका एवरेज कम है अगर आप कंपेयर करें हमारी we three से। तो यहाँ पर दोस्तों अब प्लस पॉइंट की बात कर लेते हैं। यहाँ पर Svartpilen लॉन्ग राइड भी कर पाएंगे तो भी आपको दोस्तों कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और इसके पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर इसकी जो ब्रेकिंग है वो काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पर एक नेगेटिव पॉइंट के अंदर आप बोल सकते हैं दोस्तों जो प्राइस है we three से इसका ज़्यादा है, क्योंकि दोस्तों इसकी जो कॉस्ट हमें मिली है यहाँ पर ऑन रोड वो हमें टू ट्वेंटी की मिली है। तो दोस्तों इसको हमने कम्प्लीटली कैश के अंदर बाई किया है, तब जाके हमें टू ट्वेंटी के अंदर मिली है। अगर आप ई एम आई वगैरह पे करवाते हैं तो दोस्तों उसका मुझे आइडिया नहीं है कि आपको कितना पड़ेगा, बट हमने यहाँ पर इसको देहरादून उत्तराखंड से लिया है। उसके बाद बात करें दोस्तों यहाँ पर Yamaha R one five V three के प्रॉन एंड कॉन्स की, तो दोस्तों यहाँ पर इसके प्रॉन्स की बात करें तो दोस्तों इसका माइलेज काफ़ी बेहतरीन है कंपेरेटिव Svartpilen। तो यहाँ पर दोस्तों लोग क्लेम करते हैं फोर्टी फाइव टू फिफ्टी के बिटवीन भी इसका एवरेज क्लेम करते हैं। यहाँ पर जो लुकिंग है दोस्तों काफ़ी बेहतरीन है यहाँ पर Yamaha R one five V three की। अगर बात करें दोस्तों फैट टायर की, तो यहाँ पर हमें Svartpilen के अंदर ज़्यादा मोटा टायर मिलता है जो कि पीछे से काफ़ी एग्रेसिव लुक देता है बाइक को। यहाँ पर बात करें दोस्तों इसके नेगेटिव पॉइंट की, तो दोस्तों यहाँ पर ये लॉन्ग राइड के लिए बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। दो साल से यूज़ कर रहा हूँ, जो इसका राइडिंग पोस्चर है दोस्तों वो कंफर्टेबल बिल्कुल नहीं है। अगर आप एक लॉन्ग राइड करते हैं तो यहाँ पर आपके रिस्ट के अंदर और बैक के अंदर पेन हो सकता है, डिपेंड ऑन your height या आप कैसे अपनी बाइक को चलाते हैं। उसके बाद बात करें दोस्तों यहाँ पर बाइक के टॉर्क की, तो यहाँ पर दोनों ही बाइक का जो टॉर्क है दोस्तों काफ़ी औसम है। यहाँ पर ये दोस्तों हमें वन फिफ्टी फाइव सी सी के अंदर मिलती है। यहाँ पर हमने अभी तक इनका रैश ड्राइव करके नहीं देखा है कि किसकी जो पिकअप है दोस्तों वो काफ़ी बेहतरीन होने वाली है, बट जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों Svartpilen का जो टॉर्क है वो काफ़ी बेहतरीन होने वाला है। तो यहाँ पर बात करें दोस्तों Yamaha R one five V three के प्रॉन एंड कॉन्स की, तो यहाँ पर प्रोस की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर इसकी कॉस्ट कम है, यहाँ पर हमें माइलेज भी ज़्यादा मिलता है, ग्राउंड क्लियरेंस भी दोस्तों काफ़ी बेहतरीन है कंपेरेटिव Svartpilen। तो यहाँ पर बिल्कुल भी नीचे से हिट नहीं होती है, मैं इसको काफ़ी ऑफ रोडिंग करता हूँ। नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर एक कंप्लीटली फाइबर प्लास्टिक बॉडी है। और नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर हमें झुक के राइड करना पड़ता है, जिसकी वजह से हमारी बैक और रिस्ट के अंदर पेन हो सकता है। मैं जब इसको लॉन्ग राइड करता हूँ दोस्तों तो मेरे लिए बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं रहती है, डिपेंड करता है कि आप इसको कैसे ड्राइव करते हैं। यहाँ पर जो Svartpilen है दोस्तों उसका कंफर्ट काफ़ी बेहतरीन है। उसके बाद दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पर दोनों के ही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑन करके दिखाऊंगा ताकि आपको पता चल सके कि इनके इंस्ट्रूमेंट के अंदर हमें क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। तो चलिए आइए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करने वाले हैं Yamaha R one five V three की। तो यहाँ पर हमें की फोब मिलता है। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे यहाँ पर लिखा हुआ आएगा हाई बड़ी। आप चाहें तो दोस्तों अपने नाम से भी इसको चेंज कर सकते हैं।
उसके बाद ये कुछ इस तरीके का इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। यहाँ पर हमारी बाइक अभी सेकंड गियर के अंदर है तो यहाँ पर ये शो करता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें trip one trip two show करता है। उसके बाद यहाँ पर टाइम शो करता है, यहाँ पर किलोमीटर शो करता है, यहाँ पर किलोमीटर पर लीटर शो करता है और यहाँ पर हमारी एवरेज स्पीड शो करती है। जैसे ही आप इसको बंद करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर सी यू का पॉपअप आता है। तो ये था दोस्तों instrument cluster Yamaha R one five V three का। बट दोस्तों दोनों के अंदर अगर मैं बात करूँ तो मुझे यहाँ पर we three का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ज़्यादा पसंद है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं Svartpilen के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो यहाँ पर जो की फोब है दोस्तों वो हमें टैंक के ऊपर मिलता है। तो जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे यहाँ पर हमारा फ्यूल इंजेक्टेबल चालू हो जाएगा। जैसे कि आपने एक नॉइज़ सुना, यहाँ पर दोस्तों फ्यूल इंजेक्ट करता है हमारे इंजन को। तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके का हमारा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होने वाला है। यहाँ पर स्टैंड डाउन है इसलिए यहाँ पर पॉपअप आ रहा है। जैसे ही आप यहाँ पर मोड बटन को दबाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर फ्यूल रेंज आएगा कि आप कितना और ड्राइव कर सकते हैं इस बाइक को। तो ये चीज़ हमारी R one five V three के अंदर नहीं है दोस्तों, तो ये काफ़ी प्लस पॉइंट है। उसके बाद आप जैसे इसको पॉपअप करेंगे यहाँ पर trip one trip two show करेगा, यहाँ पर रोड मैप है। उसके बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों साइड स्टैंड यहाँ पर डाउन है। दोनों ही बाइक के अंदर अगर दोस्तों हम चलती हुई बाइक का साइड स्टैंड डाउन कर देते हैं तो हमारी यहाँ पर बाइक बंद हो जाएगी। अगर आप साइड स्टैंड लगा रखा है दोस्तों तो आप अपनी बाइक को स्टार्ट नहीं कर सकते अगर वो गियर के अंदर है। अगर वो गियर के अंदर नहीं है तो आप इसको स्टार्ट कर पाएंगे। तो ये था दोस्तों एक detail comparison Yamaha R one five V three और Svartpilen के बीच में। तो I hope so दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं कुछ ऐसे ही कंपेरिजन के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून, thank you.